तो आइए दोस्तों, बात करेंगे छत्तीसगढ़ की आज की दिन भर की ताज़ा खबरों, ताज़ा अपडेट के बारे में। तो आज है 11 अगस्त 2020 मंगलवार का दिन। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों, ताकि कोई भी खबर छूटने ना पाए। और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि आपको छत्तीसगढ़ से जुड़े ताज़ा अपडेट डेली मिलते रहें। तो अभी एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, समर्थन मूल्य पर धान और मक्का खरीदी के लिए किसान पंजीयन की तिथि तय, जानेंगे कब से कब तक करा सकेंगे रजिस्ट्रेशन। और आगे जानेंगे कोरोना खतरे के बीच स्कूल खोलने की तैयारी, जानिए कैसे किया गया है प्लान। साथ ही बात करेंगे सस्ता हुआ सोना चांदी के दाम में आई गिरावट, जानिए क्या है आज दाम। और आगे चीन से पहले कोरोना वायरस पर भी खबर देखेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के सभी खबरों को फटाफट देखते हैं। तो आज की पहली बड़ी खबर है, तो सस्ता हुआ सोना चांदी के दाम में आई गिरावट, जानिए क्या है आज के दाम। तो नई दिल्ली, कोरोना काल में लॉकडाउन के चलते लगातार बढ़ रहे सोने चांदी के दाम में सोमवार को बड़ा बदलाव हुआ है। दस अगस्त को जारी रेट के अनुसार सोने की कीमत में पाँच सौ छिहत्तर की कमी दर्ज की गई है, जबकि चांदी की कीमत में चार सौ अट्ठारह रुपये की गिरावट आई है। चांदी जो अब तक इक्कीस दिनों में पैंतालीस फीसदी की रिटर्न दे चुका है, आज नीचे लुढ़ना शुरू हो गया है। तो सोमवार के सोने की कीमत में हुई पाँच सौ छिहत्तर रुपये की गिरावट के बाद चौबीस कैरेट गोल्ड की कीमत पचपन हज़ार पाँच सौ पचास रुपये प्रति दस ग्राम हो गया है। इसके अलावा इक्यानवे दशमलव छः फीसदी शुद्धता वाले सोने की कीमत पचास हज़ार आठ सौ चौरासी रुपये प्रति दस ग्राम रहा है। तो वहीं अट्ठारह कैरेट वाले सोने की कीमत में इकचालीस हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये प्रति दस ग्राम की गिरावट आई है। तो बात चांदी की कीमतों की करें तो आज चांदी के दाम में चार सौ अट्ठारह रुपये की गिरावट आई है। इसके बाद चांदी के दाम चौहत्तर हज़ार पाँच सौ पंचानवे रुपये प्रति किलोग्राम हो गया है। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, कोरोना खतरे के बीच स्कूल खोलने की तैयारी। तो नई दिल्ली, कोरोना संक्रमण की वजह से देश भर के स्कूलों में तालों के अब खुलने के आसार नजर आ रहे हैं। शासकीय कार्यालयों और व्यावसायिक गतिविधियों पर लगी रोक को धीरे धीरे हटाने जाने के बाद अब एक सितंबर से स्कूल खोलने की तैयारी की जा रही है। तो जानकारी के अनुसार स्कूलों को एक ही झटके में नहीं खोलते हुए तीन चरणों में खोला जाएगा, जिसमें सबसे पहले बारहवीं और ग्यारहवीं की कक्षाएं शुरू की जाएंगी, उसके बाद दसवीं और नौवीं और सबसे अंत में आठवीं से पहली कक्षा तक कक्षाएं शुरू की जाएंगी। यही नहीं, गाइडलाइन के मुताबिक हर वर्ग में अधिक से अधिक तीस बच्चे ही पढ़ाई करेंगे। तो इसके अलावा स्कूल में प्रार्थना सभा नहीं होंगी, किसी प्रकार का आयोजन भी नहीं किया जाएगा। बच्चे के लिए भी बंदिशें रहेंगी, जिसमें वे खुद घर से पानी लाएंगे और स्कूल में खेल कूद नहीं कर पाएंगे। यही नहीं, दूसरे बच्चों के साथ कोई सामान भी शेयर नहीं करेंगे, मतलब बच्चों को दो गज दूरी के नियमों का पालन करना होगा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे खबर है तो समर्थन मूल्य पर धान और मक्का खरीदी के लिए किसान पंजीयन की तिथि तय। तो रायपुर, आगामी धान खरीदी के लिए मंत्रिमंडलीय उप समिति की बैठक मंत्रालय नवा रायपुर में खाद्य मंत्री अमरजीत भगत की अध्यक्षता में आयोजित हुई। खाद्य व नागरिक आपूर्ति मंत्री अमरजीत भगत की अध्यक्षता में गठित मंत्रिमंडलीय उप समिति में कृषि मंत्री रविंद्र चौबे सहित कैबिनेट मंत्री साय सिंह टेकाम और उमेश पटेल शामिल हैं। तो इस बैठक में धान और मक्का खरीदी के संबंध में नीतियां निर्धारित की गई, जिसके अनुसार आगामी खरीफ विपणन वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में प्रदेश के किसानों से समर्थन मूल्य पर धान एवं मक्का खरीदी करने के लिए किसान पंजीयन की अवधि दिनांक सत्रह अगस्त दो हज़ार बीस से इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक निर्धारित की गई है। विगत खरीफ वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में पंजीकृत किसान को खरीफ विपणन वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए पंजीकृत माने जाने का निर्णय लिया गया है एवं इसके लिए विगत खरीफ वर्ष 2019-20 में पंजीकृत किसानों की दर्ज भूमि एवं धान के रकबे एवं खसरे की जानकारी को राजस्व विभाग के माध्यम से अद्यतन कराया जाएगा। नए किसानों का पंजीयन तहसीलदार के माध्यम से किया जाएगा। तो खरीफ विपणन वर्ष 2020-21 में अनुमानित पचासी लाख टन धान उपार्जन हेतु आवश्यक नए जूट बारदाने की व्यवस्था जूट कमिश्नर के माध्यम से की जा रही है। तो इसी के साथ आगे खबर है दोस्तों, भारी बारिश के बाद बांगो बाँध के दो गेट और खुले, अब तक खुल चुके हैं पाँच गेट, प्रशासन ने जारी किया अलर्ट, जांजगीर चांपा रायगढ़ सहित उड़ीसा को भी दी गई सूचना। तो कोरबा बांगो बाँध में पानी का जल भराव जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे ही बाँध के गेट क्रमबद्ध तरीके से खोले जा रहे हैं। कल रात से कोरिया जिले और परियोजना के जल ग्रहण क्षेत्र में हो रही बारिश से बाँध का जल स्तर तीन सौ अंठावन दशमलव चार शून्य मीटर तक पहुँच गया है। बाँध का अधिकतम जल भराव स्तर तीन सौ उनसठ दशमलव छः छः मीटर निर्धारित है। तो पहले से ही बाँध के तीन गेट खोलकर नदी में लगभग साढ़े साढ़े चौदह हजार क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा था। आज बाँध में जल भराव की स्थिति को देखते हुए दो और गेट शाम को खोल दिए गए हैं। तो अब कुल मिलाकर पाँच गेट पाँच खुले गेटों से हसदेव नदी में बीस हजार सात सौ तिरालीस क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है। बाँध से लगे पनबिजली संयंत्र के लिए नौ हजार क्यूसेक पानी भी छोड़ा जा रहा है। तो बने रहिए दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं। तो छत्तीसगढ़ में सदन की कार्यवाही विधानसभा में अब दो विधायकों के बीच कांच की दीवार होगी, तैयारी का जायजा लेने पहुँचे अध्यक्ष। तो छत्तीसगढ़ की विधानसभा की कार्रवाई पर भी कोरोना का असर पड़ेगा, सफाई और सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान इस दौरान रखा जाएगा। तो सोमवार को यह तैयारियों का जायजा लेने विधानसभा के अध्यक्ष चरणदास महंत पहुँचे। छत्तीसगढ़ विधानसभा का मानसून सत्र 25 से 28 अगस्त तक चलेगा। एक सीट पर पहले की तरह दो विधायक बैठेंगे, लेकिन इनके बीच कांच की एक दीवार लगाई जा रही है। इस कांच को भी समय समय पर सैनिटाइज किया जाएगा। तो अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने अधिकारियों को निर्देशित किया कि सदन और विधानसभा परिसर में सोशल डिस्टेंसिंग से संबंधित किए जाने वाले सभी उपायों को 20 अगस्त तक पूरा कर लिया जाए। विधानसभा के प्रमुख सचिव चंद्रशेखर अंगड़ाले ने बताया कि इस बार कोरोना संक्रमण के खतरे की वजह से कई सावधानियां बरती जा रही हैं। इस बार सदन में भोजन की व्यवस्था भी नहीं होगी। उन्होंने बताया कि सिर्फ विधायकों को ही प्रवेश की अनुमति होगी, पहले की तरह यहाँ आम लोग नहीं आ सकेंगे। तो इसी बीच अगली बड़ी खबर है दोस्तों, भारत में 24 घंटे में 1000 से ज्यादा मौतें, पैंसठ हजार नए मरीज मिले, आंकड़ा 22 लाख के पार। तो नई दिल्ली, भारत में लगातार कोरोना की संख्या तेजी से बढ़ रही है। इसके साथ ही मौतों की संख्या भी भारी वृद्धि हुई है। देश में पहली बार कोरोना संक्रमण से एक हजार से ज़्यादा लोगों की मौत हुई है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटों में रिकॉर्ड बैसठ हजार चौंसठ नए मामले सामने आए हैं और एक हजार सात लोगों की मौत हुई है। तो देश भर में कोरोना पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या बाईस लाख पंद्रह हजार पचहत्तर हो गई है, जिनमें से छः लाख चौंतीस हजार नौ सौ पैंतालीस एक्टिव मरीज हैं। वहीं इलाज के बाद पंद्रह लाख चौंतीस हजार सात सौ चौवालीस लोग ठीक हो चुके हैं। देश में अब तक कोरोना से चौवालीस हजार तीन सौ छियासी लोगों की मौत हो चुकी है। तो मिजोरम में एक भी मौत नहीं हुई है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे खबर है छत्तीसगढ़ सुकमा में सुरक्षा बलों की नक्सलियों के कैंप में दबिश, जवानों को देखकर भाग निकले नक्सली। तो छत्तीसगढ़ के सुकमा में रविवार को सुरक्षा बलों ने एक बार फिर नक्सलियों के कैंप को ध्वस्त कर दिया। जवानों को आने की सूचना पर नक्सली कैंप कैंप छोड़कर भाग निकले। इस दौरान जवानों ने उनका पीछा भी किया। जवानों ने मौके से आईईडी स्विच, नक्सलियों की वर्दी सहित अन्य सामान बरामद किया है। तो पुलिस ने बताया कि भेजी और कोंटा थाना क्षेत्र के जंगलों में नक्सलियों के होने की सूचना मिली थी। इसके बाद 8 अगस्त को डीआरजी और एसटीएफ की संयुक्त टीम को सर्चिंग के लिए रवाना किया गया। ये जवान ग्राम तिनेतोंगे, गोमपाड़ और आसपास के जंगलों में रवाना हुए थे। अगले दिन 9 अगस्त की सुबह सर्चिंग के दौरान गोमपाड़ के जंगलों में पहुंचे तो जवानों ने पीछा किया, लेकिन जंगल का फायदा उठाकर भाग निकले। तो जंगलों में जवान आगे बढ़े थे। इस दौरान नक्सलियों के मुखबिरों ने उनको सूचना दे दी। ऐसे में जवानों के पहुंचने से पहले ही नक्सली कैंप छोड़कर जंगल का फायदा उठाकर भाग निकले। मौके से जवान ने नक्सली टेंट, छह पिट्टू, दो नक्सली वर्दी, एक जर्किन, आईईडी स्विच सहित सहित अन्य सामान बरामद किया है। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी कोरोना पॉजिटिव, ट्वीट कर दी जानकारी। तो नई दिल्ली, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। उनकी कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। प्रणब मुखर्जी ने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। उन्होंने लिखा है कि मैं कोरोना वायरस पॉजिटिव पाया गया हूं। पिछले एक हफ्ते में जो भी मेरे संपर्क में आए हैं, मैं उनसे अपील करता हूं कि वो भी टेस्ट करवाएं और आइसोलेट हो जाएं। तो गौरतलब है कि इससे पहले केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, जल संसाधन मंत्री अर्जुन मेघवान मेघवाल भी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। अमित शाह का मेदांता अस्पताल में इलाज चल रहा है। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, अब जिस घर में कोरोना मरीज मिला सिर्फ वही घर होगा कंटेनमेंट जोन। तो रायपुर, राजधानी रायपुर में कोरोना संक्रमण जिस तेजी से फैल रहा है, उससे आने वाले समय में हालात कितने मुश्किल भरे होंगे इसकी कल्पना की जा सकती है, क्योंकि बीते पंद्रह दिनों से रायपुर में हर रोज सभी अट्ठाईस शहरों की तुलना में सबसे ज़्यादा संक्रमित मरीज मिल रहे हैं। आंकड़ा चार हज़ार हो चुका है। अब तक तिरालीस मरीज अपनी जान गंवा चुके हैं। स्पष्ट है कि पूरा शहर कंटेनमेंट जोन हो चुका है। यही वजह है कि कंटेनमेंट जोन का दायरा सिकुड़ते हुए एक घर तक सीमित कर दिया गया है। पहले कोरोना वायरस मरीज मिलने पर तीन किलोमीटर का दायरा कंटेनमेंट जोन होता था। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे खबर है, गैस कटर से एटीएम काट लाखों रुपए की चोरी, अंतर्राज्यीय गिरोह के सात सदस्य गिरफ्तार, बाईस लाख रुपए भी जब्त। तो बलौदाबाजार जिले के सिमगा में पिछले दिनों एटीएम से लाखों रुपए चोरी कर फरार हो गए थे। पुलिस ने एटीएम चोरी के आरोपियों को दबोच लिया है। पुलिस महानिरीक्षक रायपुर रेंज डॉक्टर आनंद छाबड़ा ने आज मामले का खुलासा किया। उन्होंने बताया कि अंतर्राज्यीय गिरोह हरियाणा मेवात से आकर वारदात को अंजाम दिया था। गिरोह के सात सदस्यों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तो पुलिस महानिरीक्षक ने खुलासा करते हुए बताया कि उन्नीस जुलाई रविवार देर रात को सिमगा पुराने बस स्टैंड बस स्टैंड के पास एसबीआई एटीएम में चोरों ने धावा बोलता बोला था। एटीएम को गैस कटर से काट कर लाखों रुपए निकाल कर फरार हो गए थे। सुबह लोगों को चोरी की जानकारी हुई तो मौके पर पुलिस पहुंचे। पुलिस ने आसपास के सीसीटीवी का जांच किया। इससे पता चला कि आरोपी देर रात कार से पहुंचे थे और गैस कटर से एटीएम काट कर लाखों रुपये फरार हो गए। पुलिस ने सीसीटीवी के अनुसार आरोपियों की तलाश शुरू की, जिसके बाद गिरोह के साथ आरोपियों को गिरफ्तार करने में पुलिस को कामयाबी मिली। तो पुलिस ने आरोपियों से बाईस लाख पचास हजार रुपये बरामद किया। इसके साथ ही घटना में प्रयुक्त देसी कट्टा, सात चाकू सहित अन्य औजार बरामद हुआ है। वहीं पुलिस महानिदेशक ने मामला सुलझाने वाली टीम को पचास हजार रुपये पुरस्कार देने की घोषणा की है।